दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे इंडिया के वन अफ दा मोस्ट एडवांस सिटी बैंगलोर के बारे में सिलिकोन वैली ओफ इंडिया के नाम से फेमस बैंगलोर में इंडिया की सबसे जादा आई टी कंपनीज के हैड़ कवार्टर्स मौजूद है और आज के टाइम पर इंडिया का हर सफट्वेयर एंजिनियर की पहली पसंद बैंगलोर ही है बैंगलोर में रहने के लिये इंडिया की one of the best places में गिना जाता है और अभी भी बेंगलोर इंडिया की fastest growing cities में से एक है घूमने के लिए भी बेंगलोर एक बहुत ही बढ़िया शहर है जहाँ आपको historical places, traditional और cultural festivals और colorful garden से लेकर adventure, fun, amusement और बहतरीन night life तक सब कुछ experience करने को मिलेगा जो चीज बेंगलोर के trip को और भी ज्यादा बेहतरीन बनाती है वो है यहां का weather जो के साल पर बहुत ही सुआना रहता है बेंगलोर 900 मिटर अबव दा सी लेवल होने की वज़े से temperature 15-25 degree centigrade रहता है जो के इंडिया के हिसाब से एक दम perfect माना जाता है तो चेलिए दोस्तो आज की वीडियो में हम जानेगे बेंगलोर की टाप tourist places जो के आपको अपने बेंगलोर ट्रिप में जरूर एड़ करनी चाहिए गवानतारा केव रिजॉर्ट बेंगलोर का गवानतारा केव रिजॉर्ट इंडिया में इस तरह का पहला underground cave resort है जहां आप अपने friends या family के साथ picnic मनाने जा सकते हैं इस underground cave resort में आपको पुराने जमाने के architecture की फील आएगी और यहां indoor games और outdoor games horse riding जैसी fun activities भी हैं जहां आप definitely enjoy करेंगे अपने special architecture और unique experience की वजह से इस cave resort में बहुत ही कम टाइम में बैंगलोर में काफी popularity बना ली है snow city वैसे तो बैंगलोर में ज़्यादा गर्मी नहीं पड़ती लेकिन अगर आप समर्ज में यहां आ रहे हैं और बैंगलोर में रहते हुए snow में खेलना चाहते हैं तो snow city आपके लिए एक perfect place है यहां आपको zero से भी कम temperature में सनो में खेलने का मौका मिलेगा बिल्कुल इसी तरह जैसे आप hill station पर experience करेंगे snow city में आपको पूरे winter garments जैसे के jacket, shoes और gloves पर वाइड किये जाएंगे और आप यहां snow के साथ बहुत ही मज़ेदार time spend कर सकते हैं यहां snow में खेलने के लवा आप 90 सेनमे में भी कुछ exciting games और 90 movie का भी मज़ा ले सकते हैं कबन पार्क, बैंगलोर एक green city है बैंगलोर में आपको काफी सारे पार्क्स और garden देखने को मिलेंगे ऐसे एक बहुत ही सुन्दर पार्क है कबन पार्क कबन पार्क 381 में फैला एक बहुत ही बड़ा पार्क है जो कि नेचरल लेवल के लिए एक perfect destination है अपने बेतरीन एको सिस्टम के इलावा कबन पार्क में काफी fun attractions भी हैं जैसा के अटारा कचैरी, कबन पार्क म्यूजियम और इंडिया का दूसरा सबसे बड़ा बेंगलोर एक्वेरियम कबन पार्क को नेचरल ब्यूटी और इंफन अट्रेक्शन की वज़े से बेंगलोर की one of the best places में गिना जाता है इनोवेटिव फिल्म सिटी, बेंगलोर की इनोवेटिव फिल्म सिटी इंडिया की one of the best amusement पार्क में से एक है ये मंबई की फिल्म सिटी से थोड़ा लग है, ये एक theme पार्क है, जहां हर age group के लिए बहुत सारी fun activities है इस amusement park में आपको काफी सारी exciting rides, water park, dinosaur park, mirror maze, haunted mansion, tribal museum, cartoon park, big boss house, sand beach, aqua kingdom और भी बहुत सारी exciting activities देखने को मिलेंगी इन सब fun और entertainment activities के इलावा आप corporate events, business meetings और pre wedding shoot के लिए भी आप यहां हाल बुक कर सकते हैं innovative film city एक पूरा complete package है, जहां आप अपना पूरा दिन बहुत ही बेतरी इन तरीके से spend कर सकते हैं स्कॉन temple, बैंगलोर आकर आप स्कॉन temple इंडिया के सबसे बड़े Christian मंदर में दर्शन करना तो बिलकुल भी मिस नहीं कर सकते स्कॉन दुनिया के सबसे बड़ी वेशनर समसाओं में से एक है और बैंगलोर के स्कॉन temple की पूरी इंडिया में काफी मानीता है इस मंदर का architecture भी काफी attractive है जो गिलास और गो पूरम के mixture से बना है जो के इसे modern और traditional दोनों तोरा का लुक देता है इस मंदर में regularly पूजा और speeches होती रहती है जो के आप free of cast अटेंड कर सकते हैं साथ ही आपको यहां भगवान करिशन का परशाद भी मिलता है जो के बहुत ही tasty होता है तोस्तों यह थी चंद famous tourist places उमीद करते हैं यह वीडियो आपको पसंद आई होगी तो इसको like कर दें और हाँ अगर आप हमारे चैनल पर नए आया हैं तो इस चैनल को जरूर सबस्क्राइब कीजिएगा साथ मुझूद बेल आइकान को भी प्रेस कर दें